ओके, तो आज हम यहाँ पे कंपैरिजन करने वाले हैं boat Airdopes 141 के साथ boat airdopes 131 pro की। मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की। यहाँ पे आप देख सकते हैं 141 में जो है आपको मैट फिनिशिंग देखने को मिलता है। इसका जो केस है वो मुझे थोड़ा सा ज़्यादा ही मोटा लगता है। यहाँ पे इसको पॉकेट में फिट करने में थोड़ा सा ज़्यादा दिक्कत होता है, जीन्स के पॉकेट में थोड़ा सा ज़्यादा भारी भी लगता है यहाँ पे और थोड़ा सा ज़्यादा बल्कि भी है। वहीं पर बात करूँ इसकी प्लास्टिक की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसका हिंज क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है, हालांकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लूज हो चुका है हिंज, बट वहीं पे जो है ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है। काइंड ऑफ यहाँ पे प्रीमियम जो है बिल्ड क्वालिटी लगती है हाथ में फील करने में, बट यहाँ पे इसका जो केस है वो थोड़ा सा मोटा फील होता है, थोड़ा सा बल्कि फील होता है। वहीं पर बात करूँ 131 pro की, तो यहाँ पे इसका केस जो है काफ़ी कॉम्पैक्ट है, इसको जीन्स में कैरी करने में कोई भी दिक्कत नहीं होता। इसका प्लास्टिक क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा दमदार है। वहीं पर यहाँ पे जो है मैट फिनिशिंग आपको मिल जाती है, ऊपर की तरफ boat की ब्रांडिंग है और ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पे खुलता है। इसको खोलने के लिए आपको दो हाथ को यूज़ करना पड़ेगा। वहीं पे ओवरऑल जो है इसकी भी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ किसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, तो मुझे थोड़ी सी यहाँ पे 131 pro की थोड़ी सी ज़्यादा अच्छी लगी है। इसका डिज़ाइन भी मुझे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा है। इसका हिंज भी जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा टाइट फील हुआ है एज कंपेयर टू 131। वहीं पे ईयरबड्स की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 131 में जो है काफ़ी मोटे ईयरबड्स देखने को मिलते हैं। हालांकि दोस्तों ये कान में जो है बहुत ही अच्छे तरीके से फिट होते हैं, काफ़ी एक अच्छा फिटिंग देते हैं कानों के अंदर। इनमें आपको टच कंट्रोल्स मिल जाते हैं। वहीं पर मैं बात करूं ये है 131 pro, इसमें जो है काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज देखने को मिलता है। 131 pro जो है थोड़ा सा ज़्यादा मुझे कंफर्टेबल लगता है एज कंपेयर टू 141। 141 जो है इसको अगर आप पहन करके रखते हैं काफ़ी समय तक तो यहाँ पे ये थोड़ा सा जो है अनकंफर्टेबल फील कराता है। वहीं पे 131 pro में जो है मुझे कोई भी ऐसा अनकंफर्टेबलनेस फील नहीं हुआ है। और एक यहाँ पे एक्स्ट्रा चीज़ देखने को मिलता है 131 pro के अंदर, वो है यहाँ पे रीसेट बटन। रीसेट बटन जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ पे अगर आपको इसको ईयरबड को रीसेट करना पड़ जाए कभी, या फिर कभी किसी दूसरे फ़ोन के साथ कनेक्ट करना पड़ जाए, तो यहाँ पे रीसेट बटन जो है काफ़ी ज़्यादा काम आता है। वहीं पे यहाँ पे 141 में कोई भी तरीके का रीसेट बटन ऊपर नीचे आगे पीछे कहीं भी नहीं दिया हुआ है। कनेक्टिविटी की बात करूँ, यहाँ पे आपको boAt Airdopes 141 में ब्लूटूथ 5.1 मिलता है। वहीं पे boAt Airdopes 131 में आपको ब्लूटूथ 5.3 मिलता है। वहीं पे यहाँ पे आप देख सकते हैं 131 pro जो है यहाँ पे डेफिनेटली एक काफ़ी बड़ा अपग्रेड निकल करके आता है। ब्लूटूथ 5.3 जो है वो बहुत ही इंस्टेंटली यहाँ पे पेयर हो जाता है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का आपको कनेक्शन देता है। ड्राइवर साइज की बात करूँ, यहाँ पे आपको 141 में 8 mm के ड्राइवर्स मिलते हैं। वहीं पे आपको 131 pro में 13 mm के ड्राइवर्स मिलते हैं। साउंड क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पे 141 जो है काफ़ी ज़्यादा फेमस रह चुका है अपने साउंड क्वालिटी के ऊपर। ये जो है एक काफ़ी ज़्यादा जो है बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट रह चुका है, क्योंकि इसकी साउंड क्वालिटी लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है। मुझे इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी तगड़ी लगती है, काफ़ी बूमी बेस और काफ़ी अच्छा क्लैरिटी भी मिल जाता है। हालांकि यहाँ पे बेस जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा बूस्ट किया हुआ है, क्लैरिटी हल्की सी कम है यहाँ पे, थोड़ा सा डायलॉग्स वगैरह कभी कभार सुनने में दिक्कत आती है, यहाँ पे इसमें जो है अगर आप एक बेस लवर है तो आपको इसकी तरफ जाना चाहिए, क्योंकि इसमें जो है बेस को बूस्ट किया गया है। वहीं पे 131 pro में जो है आपका बेस एकदम बैलेंस रखा गया है, trebles, clarity, highs, mids and lows तीनों ही एकदम बैलेंस रखे गए हैं। यहाँ पे आपको क्लैरिटी ज़्यादा अच्छी देखने को मिलती है एज कंपेयर टू 141। तो डेफिनेटली अगर आपको बैलेंस साउंड क्वालिटी पसंद आता है तो डेफिनेटली आपको 131 pro के साथ जाना चाहिए, वरना अगर आपको ज़्यादा बेस पसंद आता है तो 141 तो है ही आपके पास। माइक्रोफोन की बात करूँ, दोनों में ही आपको यहाँ पे ई एन एक्स टेक्नोलॉजी मिल जाता है। दोनों का भी माइक्रोफोन सैंपल आप यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं।
तो अभी भी जो आवाज़ सुने वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है boAt Airdopes 141 के माइक्रोफोन से। यहाँ पे जो है मैंने फैन ऑन करके रखा है ताकि आपको यहाँ पे पता चले कि कितना बैकग्राउंड नॉइस ये जो है कैप्चर कर रहा है। बाकी यहाँ पे जो है आपको सुन करके जज करना है कि मेरा आवाज़ कैसे आ रहा है, क्या आपको यहाँ पे पंखे का आवाज़ आ रहा है या नहीं। साथ में यहाँ पे एसी भी चालू है, तो यहाँ पे डेफिनेटली इसका माइक्रोफोन का आवाज़ आपको कैसे आ रहा है, इसमें आपको ई एन एक्स टेक्नोलॉजी मिल जाती है, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है। तो अभी अभी जो आवाज़ सुने यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है boAt Airdopes 131 pro के साथ। यहाँ पे जो है आपको ई एन एक्स टेक्नोलॉजी मिल जाती है, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कि कैसा आपको यहाँ पे साउंड क्वालिटी आ रही है, मेरी आवाज़ कैसे आ रही है, वो सब आप यहाँ पे सुन करके जज कर सकते हैं। बाकी ये था यहाँ पे इंडोर सैंपल 131 pro का, जहाँ पे मैंने फैन ऑन रखा है, एसी ऑन रखा है, तो आपको यहाँ पे डेफिनेटली बैकग्राउंड नॉइस कितना आ रहा है, मेरा आवाज़ कितना आ रहा है, ये सब आप यहाँ पे सुन करके जज कर सकते हैं।
एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करूँ, यहाँ पे इस वाले पार्ट को काफ़ी अच्छे तरीके से देखना, क्योंकि इस वाले पार्ट से जो है आपको पता चलेगा कि कौन सा आपको यहाँ पे खरीदना चाहिए और कौन सा नहीं। boAt Airdopes 141 में आपको I P x four की रेटिंग मिलती है, वहीं पे 131 में आपको I P x five की रेटिंग मिलती है। दोनों में ही आपको यहाँ पे बीस्ट मोड मिल जाता है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे 131 pro में आपको 65 एम एस का बीस्ट मोड या फिर मैं कहूँ गेमिंग मोड मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा निकल करके आता है एज़ कंपेयर टू 141। यहाँ पे 131 का जो गेमिंग मोड है वो ज़्यादा अच्छा है और यहाँ पे I P x rating भी जो है वो ज़्यादा देखने को मिलता है as compare to 141। Extra features के मामले में भी यहाँ पे 131 pro जीत जाता है। बैटरी लाइफ और चार्जिंग की बात करूँ, सबसे पहले बैटरी कैपेसिटी जान लेते हैं। यहाँ पे आपको boAt Airdopes 141 में केस में मिलता है 600 एम एच की बैटरी और बड्स में मिलता है 30 एम एच की बैटरी। वहीं पे जो है 131 pro में आपको 380 एम एच की बैटरी मिलती है और बड्स में मिलता है 40 एम एच की बैटरी। डेफिनेटली आप यहाँ पे देख सकते हैं कि केस में जो है आपको यहाँ पे इसमें ज़्यादा मिलता है 141 में, वहीं पे आपको 131 pro में जो है बड्स में ज़्यादा देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको चूज़ करना है कि किस में आपको ज़्यादा बैटरी लाइफ चाहिए, बड्स में या फिर केस में। मेरे एक्सपीरियंस की बात करूँ तो दोनों में अप्रॉक्सीमेटली मुझे दोनों में ही सेम सेम सा बैटरी बैकअप मिला है।
यहाँ पे 131 pro के अंदर जो है मुझे काफ़ी अच्छी ऑप्टिमाइजेशन देखने को मिली है। आराम से आपको यहाँ पे दो दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। हालांकि दोस्तों अगर आप इसमें बीस्ट मोड ऑन करते हैं तो आपको यहाँ पे एक से लेकर डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप मिल सकता है। वही सेम चीज़ मुझे इसमें भी देखने को मिली है। हालांकि यहाँ पे जो है इसका केस थोड़ा सा लंबा चल जाता है। इसका केस जो है आपको यहाँ पे तीन दिन का बैटरी बैकअप दे सकता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बवाल चीज़ रहती है। वहीं पे अगर आप इसका बीस्ट मोड ऑन कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे एक से लेकर डेढ़ दिन का भी बैटरी बैकअप मिल सकता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है डिपेंड करता है आप यहाँ पे बीस्ट मोड ऑन करते हैं या नहीं। चार्जिंग की बात करो, दोनों में ही आपको यहाँ पे टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। वहीं पे दोनों में ही आपको यहाँ पे फास्ट चार्जिंग मिल जाता है। यहाँ पे आप 141 को पाँच मिनट के लिए चार्ज करेंगे तो आपको यहाँ पे 1.5 आवर्स का प्लेबैक टाइम मिलेगा। वहीं पे आप यहाँ पे 131 को पाँच मिनट के लिए चार्ज करेंगे तो आपको यहाँ पे एक घंटे का प्लेबैक टाइम मिलेगा। ओवरऑल इतना ही था इसके कंपैरिजन में। आपको मैं सिंपली बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो है आपको खरीदना चाहिए 131 pro, क्योंकि मुझे थोड़ा सा ज़्यादा ऑप्टिमाइज लगता है, थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे अपग्रेडेड लगता है 131 pro. हालांकि दोस्तों इसमें भी आपको कमियां देखने को मिलती हैं, जैसे कि इसके केस में जो है थोड़ा सा बैटरी आपको कम देखने को मिलता है। तो डेफिनेटली अगर आपको यहाँ पे तीन दिन की बैटरी बैकअप चाहिए तो आप यहाँ पे जा सकते हैं 141 के साथ। वहीं पे यहाँ पे ध्यान रखना कि इसमें भी आपको थोड़ी सी कमियाँ मिलती हैं, जैसे कि इसका जो ये केस है बैटरी ज़्यादा होने की वजह से जो है इसका केस थोड़ा सा मोटा लगता है। इसको आप यहाँ पे जीन्स के पॉकेट में नहीं डाल सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा टाइट फील होगा आपको जीन्स के पॉकेट में इसको लेकर के ट्रैवल करने में। तो यहाँ पे इसमें भी थोड़ी बहुत कमियाँ मिलती हैं। और इसके जो ईयरबड्स हैं वो थोड़े से यहाँ पे जो है अनकंफर्टेबल फील होते हैं यहाँ पे एक दो घंटे कान में पहनने पर। तो डेफिनेटली यहाँ पे जो है आपको देखना है कौन से पॉइंट्स आपको ज़्यादा अच्छे लगते हैं, कौन से पॉइंट्स आपको ख़राब लगते हैं, उस तरीके से आपको यहाँ पे बाई करना है। डेफिनेटली इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।